हेलो स्टुडेंट्स, वेलकॉम टो वर ऑन्लाइन स्टुडी यूट्यूब चैनल, इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस से 12 का क्वेशन नमबर 2 सौल करेंगे, क्वेशन नमबर जो 1 है, वो हम लोगों ने पार्ट 7 में सौल किया है, तो अगर आप लोगों ने पार्ट 7 नहीं देखा होगा, तो सबसे पहले वो देखलो, मैं दिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक प्रोवाइड कर दूंगे, तो चलो हम लोग प्वेशन नमबर 2 सौ यूज करना है, simplest form में, तो चलो हम लोग solve करते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, देखो, first question कौन सा है, 275 divided by 525, ये fraction दिया है हमें, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये दोनों नमबर का ACF निकालेंगे, तो देखो, हम लोग कैसे निकालेंगे, division method ये उस करेंगे हम लोग, ACF निकालने के लिए, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, छोटे नमबर से बड़े नमबर को divide करेंगे, तो जो लोग स्टार्ट करते हैं, देखो, छोटा नमबर कुन सा है, 275, बड़ा नमबर कुन सा है, 525, देखो, छोटे नमबर से चलो division करते है, देखो, 275 बन जा, 275, 275 तो जा, 550, 550 इस ते बड़ा है मतलब, 1 से ही divide होगा, देखो, यहाँ बेगाएगा, 275, देखो, 275 बन जा, 275, वे बन से बड़े नमबर करते हैं, देखो, यहाँ जीर आएगा, 52-27 करना पड़ेगा हमें, अब देखो, 25, ओके, अब गया मिला हमें, देखो, remainder क्या आया है, यहाँ पे, 220, sorry, 250 remainder आया है, अब हम लग क्या करेंगे, इस remainder से previous divisor जो है, उसको divide करेंगे, ओके, तो देखो, previous divisor कुन सा है, first step में divisor कुन सा है, 275, तो इस remainder से हम लोग 275 को divide करेंगे, तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे 275, अभी देखो, यहाँ पे 275 आया, चलो, division करते है, देखो, 250, बन जा 250, 252 जा 500 आता है, बन से लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे 250, 5-0, 5, 7-5, 2, आप एगा 0, अभी remainder क्या आई, 25, अभी इस remainder से हम लोग previous divisor को divide करेंगे, step 2 में divisor कोज़ा है, 250, तो इस remainder से हम लोग 250 को divide करेंगे, तो कैसे लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे 250, देखो, यह divisor यहाँ पे लिखा हूँ, अभी देखो, 25 के डेबल में 250 आता है, देखो 25 10 सा 250, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग 10, यहाँ पे लिखेंगे 250, देखो remainder के आएगी 0, अभी remainder 0 आगई, पताब हम लोग stop हो जाएंगे, अभी remainder जोब 0 है, तब diviser कोन सा है, 25, तो 25 हुआ हमारा SCF किसका 275 and 525 का, तो हम लोग के से लिखेंगे, therefore the SCF of 275 and 525 is 25, ओके, देखो, यह divisor जो हे, वो यहाँ लिया था, फिर यह divisor यहाँ पे लिया था, इसे step by step जा रहा है, फिर remainder जो आई है, जब remainder 0 आई है, तब जो divisor होगा, वो होगा हमारा SCF, अभी देखो, अभी हमें simplest form में reduce करना है, तो हम लोग कैसे करेंगे, यह जो SCF है, उस SCF से numerator and denominator में divide करेंगे, तो देखो, देखो, the simplest form of 275 divided by 525 is, देखो किसे करेंगे हम लोगा, 275 divided by 25, divided by 525 divided by 25, SCF से divide करेंगे, निर्मरेटर ने, दिर्मरेटर में दर्मरेटर में, अभी देखो, यह division करते हैं हम लोग, देखो, 25 divided by 25, फिटु बचेंगे 25 divided by 25, अभी देखो, 252 divided by 50, फिटु बचेंगे 25 divided by 25, ओके, तो यह हुआ हमारा simplest form, सिंप्लिस्ट फॉर्म का अंसर क्या आया है 11 divided by 21 ओके बहुत इजी है अच्छे से ट्रेक्टिस करा आप लो आगे हम लोग कुशन नमबर टू सॉल्ड करेंगे चलो सॉल्ड करते हम लोग देखो फर्स्ट टेप क्या है बड़े नमबर को छोड़े नमबर से डिवाइड करो तो चुरो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर बड़ा नमबर लिखा यहाँ पर छोड़ा नमबर लिखा देखो बड़े नमबर को छोड़े नमबर से डिवाइड करो ओके अभी देखो फर्स्ट टेप क्या है नमारी डिवाइड करो, देखों, 76 1 जा 76, 76 2 जा 152, अब 152 ये नमबर से बढ़ा है, मतलब 1 से डिवाइड होगा, यहाँपे बनाएंगा, यहाँपे अमलब क्या लिखेंगे 76, अब देखों ये सब्ट्रक्शन करते हैं हम लोग, 133 माइनस 76, अंसर कहते हैं 57, अब देखों, यह आई हमारी फर्स्ट टेप की रिमेंडर, अब फर्स्ट टेप की जो रिमेंडर है, उस रिमेंडर से हम लोग प्रिवियस डिवाइड को डिवाइड करेंगे, तो यहाँपे क यहाँच इएगा 76. देखों, फर्स्ट टेप की रिमेंडर को प्रिवियस डिवाइड़ से, प्रिवियस डिवाइड करों, अब देखों, 57 बन जा 57, ंब फिवियस डिवाइड करों, अब देखों, 57 जा 114, मतलव, बन से ही डिवा अब देखों, यहाँच आईगा 57, अब अब यह आई second step की remainder अब यह आई second step की remainder है उससे previous divisor को divide करो यह आप यह आएगा 57 देखो second step में remainder कोई है 19 19 से हम लो previous divisor previous मतलब यह देखो यहाँ पे previous divisor कुछ सहे यह यहाँ पे previous divisor कुछ सहे यह यह remainder से second step की जो remainder है उसको second step का जो divisor है उससे divide करो उसको divide करो remainder से उस divisor को divide करो अब देखो 19 बंजा 19 देखो 93 जा आता है 57 यह अभी क्या लिखेंगे 3 remainder क्याएगे 0 अभी देखो remainder 0 आ गई अब मुलाब stop हो जाएगे यहाँ पे जो remainder 0 है डिवाइजर क्या है नाइंटीन पर लब नाइंटीन है हमारा SCF इसका 76 and 133 का तो हम लोग कैसे लिखेंगे therefore the SCF is 19 तो भी हमें simplest form लिकाना है तो देखो the simplest form of 76 divided by 133 is देखो इससे निकाने के हमलो numerator में 19 से डिवाइड करो and denominator में भी 90 से डिवाइड करो SCF से डिवाइड किया ओके अधे देखो क्या अचराएगा देखो 194 जा 76 होता है मतलब यहापे क्या आएगा 4 and 1997 जा 133 आता है मतलब यहापे क्या आएगा 7 तो हमारा simplest form क्या आया 4 divided by 7 अब हम लग 3 नमबर को चोटे नमबर से डिवाइड करो यहापे क्या आएगा 161 यहापे क्या आएगा 69 अगी देखो 69 बन जा 69 69 तू जा 138 69 तू जा 272 देखो 2 से डिवाइड होगा अब यहापे क्या आएगा 2 69 तू जा 138 अभी देखो 161 मैंनास 138 23 अभी देखो फर्स्ट टेप की जो रिमेंडर है उस रिमेंडर से फर्स्ट टेप का जो डिवाइजर है उसको डिवाइड करो यहापी क्या लिखेंगे हम लोग 69 अब यह डिवी जन करेंगे देखो 23 के टेवल में 69 आता है 23 तू हम लोग यहापी क्या लिखेंगे 3 यहापी क्या आएगा 69 इस रिमेंडर क्याएगे 0 अभी रिमेंडर 0 आगए तो हम लोग यहापे स्टॉप हो जाएंगे जब रिमेंडर जीरो है सेफ क्या है 23 जब रिमेंडर जीरो है तो डिवाइजर क्या है 23 तो 23 हुआ हमारा सेफ 161 एंड 69 का सब्सक्राइब क्या से लिखेंगे देर्फोर देश्चेफ इस 23 वी सिंपलेस्ट फॉर्म निकालेंगे देश्चेफ फॉर्म ओफ 161 एंड 69 इस कैसे निकालेंगे देखो 161 डिवाइड बाइड बाइड 23 से डिवाइड करू डिवाइड बाइड बाइड 23 अभी देखो 23 7 जा 161 होता है बलब यह आप देखेंगे आएगा 7 7 से डिवाइड होगा ओके अभी देखो 23 3जा 161 होता है बलब यह आप आएगा 3 यह डिविजन का अंजर क्या आएगा 3 अभी हमार देखो यह हुआ simplest form 7 divided by 3 किसका 161 and 161 divided by 69 का बहुत इजी है आप लोग tactics करो ये वीडियो अगर आप लोगो को अच्छा लगा होगा तो like करो and channel को subscribe करो Thank you